एंटोनी लॉरेंट लेवोजियर। रसायन विज्ञान के क्षेत्र में लेवोशिये का वही महत्व है जो भौतिकी में सर आइजैक न्यूटन का है। आधुनिक रसायन विज्ञान के जन्मदाता ए एल लेवोशिये का जन्म छब्बीस अगस्त सत्रह सौ तैंतालीस को फ्रांस की राजधानी पेरिस में हुआ था। छब्बीस वर्ष की आयु में लेवोशिये को एकेडमी ऑफ साइंस के लिए चुना गया। सत्रह सौ छाछठ में लेवोशिये को किंग ऑफ फ्रांस की उपाधि प्रदान की गई। अपने जीवन काल में लेवोशिये ने अनगिनत अनुसंधान रसायन, भौतिकी और जीव विज्ञान के क्षेत्र में किए हैं, जिनमें से प्रमुख अनुसंधान तत्वों के संकेत, रासायनिक यौगिकों के नाम, oxygen, hydrogen, sulphur, silicon, carbon dioxide की खोज एवं उनके गुणधर्म, जल का वास्तविक संगठन, ज्वलनशीलता सिद्धांत, दहन, स्टाइकियोमेट्री, अज्ञात मूलकों का गुणात्मक विश्लेषण, बारूद की खोज और मीट्रिक पद्धति आदि हैं। लेवाशिये के जीवन में तीखा मोड़ तब आया जब फ्रांस में क्रांति की शुरुआत हुई। सत्रह सौ नवासी में जब फ्रांसीसी क्रांति की शुरुआत हुई तो राष्ट्र की राजनैतिक और आर्थिक व्यवस्था को सुधारने के लिए लेवाशिये क्रांतिकारियों को तार्किक सलाह देने लगे, जिससे विपक्षी उनके खिलाफ हो गए। विपक्षी सत्ता में बैठे लोग थे जिनके मना करने के बावजूद लेवोशिये क्रांतिकारियों से मिलते रहे और वह हालत खराब होने के बाद भी विदेश नहीं भागे। चूंकि क्रांति तेजी से कट्टरपंथी बन रही थी, इसीलिए कमान में बैठे लोगों को आतंक से शासन करने के लिए प्रेरित होना पड़ा। लेवोशिये ने तर्क दिया कि साइंस एकेडमी को न छेड़ा जाए क्योंकि इसके सदस्य राज्य की भलाई के लिए कृतसंकल्प हैं। उनके इस तर्क को नकारते हुए अन्य सदस्यों सहित उन्हें कैद कर लिया गया और उन पर कर की चोरी, मिलावटी तंबाकू बेचने का भी आरोप लगाया गया। आठ मई सत्रह सौ चौरानवे को रसायन विज्ञान के उस वैज्ञानिक को उनके सदस्यों सहित गिलोटीन द्वारा सर कलम कर दिया गया। उनके समकालीन गणितज्ञ जोसेफ लुई लैग्रे ने कहा कि उन्होंने उस सर को एक पल में काट दिया, जबकि उनके जैसा सर वाला व्यक्ति सौ वर्षों तक दूसरा न मिलेगा। Irene Joliot Curie. Marie Sklodowska Curie, जिन्हें मैडम क्यूरी के नाम से भी जाना जाता है, एक महान रसायनज्ञ थीं। बारह सितंबर अठारह सौ सत्तानवे को उन्होंने इरेन क्यूरी को जन्म दिया। मां मैडम क्यूरी और पिता पियरे क्यूरी ने इरेन क्यूरी को बचपन से ही रसायन विज्ञान में अध्ययन के लिए प्रोत्साहित किया। इरेन क्यूरी ने अपनी पी एच डी अपनी मां और पाउल लैंगम्यूर के मार्गदर्शन में पूरी की थी। इरेन की मां मैडम क्यूरी ने रेडियम इंस्टीट्यूट की स्थापना की, जहां पर पोलोनियम तत्व एवं कृत्रिम रेडियो सक्रियता का अध्ययन इरेन और मैडम क्यूरी के सहयोगी स्टूडेंट फ्रीडरिक क्यूरी दोनों ही कर रहे थे।
फ्रीडरिक क्यूरी ने उन्नीस सौ छब्बीस में इरेन से शादी कर ली। शादी के बाद भी उन्होंने research वर्क जारी रखा और कृत्रिम रेडियो सक्रियता के लिए इरेन क्यूरी और फ्रीडरिक क्यूरी को उन्नीस सौ पैंतीस का रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार सामूहिक रूप से प्रदान किया गया। उन्नीस सौ छियालीस में लैब में काम करते समय पोलोनियम तत्व से भरे कैप्सूल के अचानक फटने से वह गलती से रेडिएशन के संपर्क में आ गईं, जिससे उन्हें ब्लड कैंसर यानी ल्यूकीमिया हो गया और सत्रह मार्च उन्नीस सौ छप्पन को उनका निधन हो गया। फ्रीडरिक जूलियो क्यूरी। फ्रीडरिक का जन्म उन्नीस मार्च उन्नीस को फ्रांस में हुआ था। फ्रीडरिक को बचपन से ही रसायन विज्ञान में गहरी रुचि थी। फ्रीडरिक उन्नीस सौ पच्चीस में मैडम क्यूरी के सहायक बने और चार अक्टूबर उन्नीस सौ छब्बीस को फ्रीडरिक ने मैडम क्यूरी की बेटी इरेन जूलियो क्यूरी से शादी कर ली। उन्नीस सौ पैंतीस में उन्हें उनकी पत्नी के साथ कृत्रिम रेडियो सक्रियता की खोज के लिए रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार सामूहिक रूप से प्रदान किया गया। चौदह अगस्त उन्नीस सौ अट्ठावन को रेडिएशन के कारण उनका निधन हो गया। उनके निधन के बाद चंद्रमा के एक क्रेटर का नाम जूलियो फ्रीडरिक जूलियो क्यूरी के नाम पर ही रखा गया है। पेरिस, बुल्गारिया, कनाडा, सोफिया में सड़कों का नाम भी फ्रीडरिक जूलियो क्यूरी के नाम पर ही रखा गया है। फ्रांस के मेट्रो रेलवे स्टेशन का नाम भी फ्रीडरिक जूलियो क्यूरी के नाम पर ही रखा गया है। फ्रीडरिक और इरेन की बेटी हेलेन पेरिस विश्वविद्यालय में परमाणु भौतिक विज्ञानी है। हेलेन के भाई पियरे जूलियो एक बायोकेमिस्ट हैं। जियांग जियांग मेंग एक बत्तीस वर्षीय पोस्ट डॉक्टरल रिसर्चर थे जिन्होंने दो हज़ार चौदह में नैनयांग टेक्निकल यूनिवर्सिटी सिंगापुर से रसायन विज्ञान में पीएचडी की थी। पीएचडी के बाद पोस्ट डॉक करने के लिए वह चाइना के बीजिंग में सिंघुआ यूनिवर्सिटी के केमिस्ट्री लैब में research कर रहे थे। अठारह दिसंबर दो हज़ार पंद्रह को सुबह दस बजे सेकेंड फ्लोर में स्थित उस केमिस्ट्री की लैब में एक तेज़ धमाका हुआ और जियांग जियांग मेंग की मौत हो गई। फोरेंसिक जांच द्वारा पता चला कि अठारह दिसंबर दो हज़ार पंद्रह को वह टर्ट ब्यूटाइल लिथियम और हाइड्रोजन सिलेंडर से हाइड्रोजन निकाल रहे थे कि तभी अचानक आग लग गई और हाइड्रोजन के उच्च ज्वलनशील होने के कारण सिलेंडर तेजी से फट पड़े, जिससे उनकी बुरी तरह से जल जाने पर तुरंत मौत हो गई। सिंघुआ यूनिवर्सिटी के केमिस्ट्री डिपार्टमेंट के चेयरमैन जुंग वैंग ने गहरा दुख व्यक्त करते हुए कहा कि हमें बहुत दुख है कि हमने एक अच्छे पोस्टडॉक वैज्ञानिक को खो दिया है। इसी प्रकार की एक अन्य घटना उनतीस दिसंबर दो हज़ार आठ को हुई थी, जिसमें एक तेईस वर्षीय महिला रसायनज्ञ की मौत हो गई थी, जिसे आप ऊपर दिखाई दे रहे आई बटन पर क्लिक करके भी देख सकते हैं। चार जनवरी दो हज़ार आठ को चौबीस वर्षीय रसायनज्ञ जैसन एम सिडेल की दर्दनाक मौत ने यू एस की occupational safety and health administration को चौंका कर रख दिया था।
दो फरवरी उन्नीस सौ तिरासी को न्यू जर्सी में जन्मे जैसन सिडल मोर्सविले पेंसिल्वेनिया की गेलेस्ट नामक केमिकल कंपनी में केमिस्ट थे। चार जनवरी दो हज़ार आठ को जैसन केमिस्ट्री लैब में टी एम एस डी यानी ट्राईमेथिल सिलिल डाईएजोमेथेन को निकालते समय इसका रिसाव होने लगा, जिससे पल्मोनरी एडिमा के चलते उनकी दम घुटकर मौत हो गई। बताते चलें कि टी एम एस डी एक उच्च विषैला पदार्थ है जिसका अणुसूत्र C four H ten N two S I होता है। उनके मृत शरीर को Saint Peter's Cemetery New Jersey U S A में दफनाया गया। केमिकल कंपनी गैलेस्ट को इसके लिए बतौर हर्जाना डेढ़ हज़ार डॉलर जुर्माना भरना पड़ा। उसी वर्ष आठ अक्टूबर दो हज़ार आठ को कनाडा के छियालीस वर्षीय केमिस्ट रोनाल्ड डैगलर की मौत भी टी एम एस डी के कारण हुई थी। यदि आपने पार्ट वन और पार्ट टू दोनों देखा होगा तो आपने पाया होगा कि सभी दुर्घटनाएं पर्याप्त सावधानी न रखने के कारण घटी हैं। तो लैब में काम करते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए और इन खतरों से हम कैसे बच सकते हैं, जानने के लिए सब्सक्राइब कीजिए chemical man channel को और दबाइए बेल आइकन को। So thank you for today and thanks for watching.